समय के बीच में रुकने वाली चीज कौन सी है? ए घड़ी, बी कैलेंडर, सी समय मशीन, डी रोलर। आंसर घड़ी। एक चीज है जो कमरे के भीतर रहती है लेकिन देखने में नहीं आती है। यह क्या है? ए धुआं, बी साइलेंस, सी भूत, डी कमरे की सीमा। उत्तर साइलेंस। जो चलता है वह मर जाता है। यह क्या है? ए वाहन, बी वकील, सी वकील का दस्तावेज, डी समय। उत्तर समय। जब वह खुश होता है तो उसका रंग हरा हो जाता है और जब वह उदास होता है तो उसका रंग नीला हो जाता है। यह क्या है? ए दुनिया, बी आसमान, सी मुर्गा, डी जादू का पलटवार। उत्तर आसमान। जब आप उसे खरीदते हैं तो इसका उपयोग किया नहीं जाता है, लेकिन जब आप उसे बेचते हैं तो उसे उपयोग किया जाता है। यह क्या है? ए उड़ान टिकट, बी बैंक खाता, सी रुखता, डी रक्तदान। उत्तर रुखता। एक चीज है जिसे आप दिन में देख सकते हैं लेकिन रात में नहीं। इसे क्या कहते हैं? ए सूरज, बी मिरर, सी छत, डी पेड़। उत्तर सूरज। जो उत्तर देता है वह अपने बच्चे को देता है, लेकिन जो सवाल पूछता है वह अपने मां बाप को देता है। यह क्या है? ए टेलीफोन, बी तलाक, सी पत्नी, डी उम्र।
उत्तर उम्र। जो चलता है वह इतिहास बनाता है। यह क्या है? ए समय, बी वाहन, सी विद्युतीकरण, डी स्कूल। उत्तर समय। मेरा रंग हरा होता है, मेरी खामीर आपको हल्का बनाती है, मेरा ज्यादातर उपयोग चीजों को मीठा बनाने में किया जाता है। मैं कौन हूँ? ए आम, बी केला, सी अंगूर, डी खुबानी। उत्तर आम। जब आप उसे तोड़ते हैं तो उसका नाम बदल जाता है, यह क्या है? ए एग्स, बी सोने का सिक्का, सी अंडा, डी चश्मा। आंसर अंडा। मेरा रंग पीला होता है और मैं सबसे अधिक उपयोग में लाया जाने वाला फल हूँ। मैं कौन हूँ? ए सेब, बी संतरा, सी अनार, डी केला। उत्तर केला। मैं एक मधुर फल हूँ जो एक चमकदार रंग होता है। मेरे अंदर बीज होते हैं जिन्हें निकालकर आप मुझे बढ़ा सकते हैं। मैं कौन हूँ? ए अनार, बी आम, सी अमरूद, डी अदरक। उत्तर अनार। मैं एक लाल रंग का फल हूँ, मेरे अंदर बीज होते हैं और मेरा रस मीठा होता है। मैं कौन हूँ? ए अंगूर, बी सेब, सी चेरी, डी अमरूद। उत्तर सेब। मैं एक साधारण वस्तु हूँ, लेकिन अगर आप मुझे घुमा देंगे तो आपकी सोच को तेज कर दूंगा। मैं क्या हूँ? A pencil, B ball pen, C ज्योतिष यंत्र, डी टोपी।
उत्तर पेंसिल। मैं कई लोगों के पास होता हूँ, लेकिन अधिकतर लोग मुझे नहीं जानते हैं। जो लोग मुझे जानते हैं वे मुझे संग्रहित करते हैं। मैं क्या हूँ? ए सिक्का, बी शहद, सी बिजली, डी पुस्तक। उत्तर सिक्का। मैं तीन अक्षरों का शब्द हूँ। मुझे एक और शब्द के बाद लगाकर एक और शब्द बनाया जा सकता है। मेरे साथ जोड़ा गया शब्द भी तीन अक्षरों का होता है। मैं क्या हूँ? ए शिमला, बी राजा, सी चाय, डी बिस्कुट। उत्तर चाय। मैं एक पत्थर हूं, मगर सबसे हल्का पत्थर। अगर आप मुझे पानी में डाल देंगे तो मैं पानी में डूबूंगा नहीं। मैं क्या हूं? A aeronautical steel, B fire brick, C foam stone, D popsicle. Uttar foam stone. एक जंगल में एक तालाब है जो पांच मील के परिधि में है। एक काम वाले ने दूर खड़े होकर यह देखा कि तालाब में कुछ सामान नहीं है। उसने क्या देखा? ए पानी, बी जहाज, सी जलती हुई लकड़ी, डी तालाब के नीचे कुछ। उत्तर जहाज। एक बार एक महिला अपने घर के बाहर खड़ी थी। उसका दोस्त उसे देख रहा था, लेकिन उसे यह दिखाई नहीं दे रहा था। क्यों? ए उसका दोस्त अंधा था, बी वह उससे दूर था, सी वह उसे मिरर से देख रहा था, डी उसकी नजर उस पर नहीं थी। उत्तर वह उसे मिरर से देख रहा था। जिसके पास होता है वह उसे साझा नहीं कर सकता और जो उसे साझा करता है वह उसके पास नहीं होता। यह क्या है? ए सबूत, बी विश्वास, सी सिक्योरिटी कोड, डी समझौता।
उत्तर सिक्योरिटी कोड। दुनिया के कोने-कोने में यह सबसे गर्म स्थान है, लेकिन यहाँ सबसे ठंडी चीज होती है। यह क्या है? ए बर्फ, बी सर्दी, सी फ्रिज, डी ब्रह्मांड। उत्तर ब्रह्मांड। एक तरफ उसका सिर होता है, दूसरी तरफ उसके पैर होते हैं और उसकी मध्य भाग में एक सामान्य चीज होती है जो हर व्यक्ति के पास होती है। यह क्या है? ए पुस्तक, बी कुर्सी, सी फोन, डी बैंक खाता। उत्तर कुर्सी। Thank you for watching. Don't forget to subscribe.